नमस्कार दोस्तों वाइटी भारत पर आज मैं आपको ले करके चलूँगा भारत के सबसे फेमस टुरिस्ट डेस्टनेशन्स में से एक केरला के सफर पर यहाँ पर हर साल लाखो लाखो सलानी कोमने के लिए आते हैं यहाँ की नैचरल ब्यूटी को एक्सपिरियंस करने के लिए यहाँ के बैक वाटर स्पोर्ट को देखने के लिए यहाँ के कोकोनट ट्रीज की सुंदर्ता को निहारने के लिए यहाँ के चाय के बगानों को देखने के लिए ऐसा बहुत कुछ है केरला में जिसको आप experience कर सकते हैं आपको एसी प्राइवेट केब से sightseeing प्रवाइड करी जा रही है कोचिन एयर पर्ट या रेलवे स्टेशन से आपका pick up होगा और कोचिन रेलवे स्टेशन या एयर पर्ट तर ही आपका drop कर दिया जाएगा आई बोसो सबसे पहले आपको आइकनल बताना स्टार्ट कर देता हूँ आपको fast day पर पहतना होगा कोचिन यहां से आपको ले जाए जाए रहा है मुनार के लिए 130 किलोमेटर की जर्मी होगी जिसमें 405 घंटे लगने बाले हैं सबसे पहले आप पहुँच जाए क्लीन ओप एरेबिल सी की एक ऐसी जगह पर जो आपकी कोचिन एयर पोर्ट या रेलिवें स्टेशन के पास परती है यहां से आपको प्री बुग्ड होटल में ट्रांस्टर किया जाएगा जो मुनार के अंदर रहने वाला है ओन डबे आप देख सकते हैं चाप्रा और वलारा बैल्स दे अबिडेंट ग्री और गुशिं वाटर पास आप तो देखने को मिलेंगे जो आपके हर्ट को नहपी में एसमराइज कर देंगे ओटल पहुँच करके चेक इन करिए रेस्ट करिए दिनर करने के बाद आई दोस आई मुननार टाउन की साइट सिंग पर यहां पर आप जाएंगे फोटो पॉइंट जंगल हनी भी नेस्ट मुदप्ती डेम लेक डिटीडीसी बोटिंग एलिफेंट एराइवल स्पैप सिनिमा शुटिंग पॉइंट इको पॉइंट गुंडाला लेक इस्पाइस अगर पॉटल में ब्रेक फास करें चेक आउट करें ठेकडी के निकल जाये ठेकड़ी पहुंच करके आप वाँ पर निजाय कर सकते हैं स्पाइस फ्रांटेशन को ठेकड़ी के अंदर ब्रेक पर नेवर प्लेयार एक पर नेवर लैक इस्टे रहेगा आपके फोटल के कर देखने को मिलता है यहां के लाइफस्टाइल देख करके आप मज़ा ही आ जाएगा और यह जर्णी आपके बहुत जबर्दस होने वाली है देफारयाप पर आप निकलेंगे अलपी से कुछी नापकर ड्रेफ ड्रॉप किया जाएगा वर्ल 60 किलोमेटर 5 यंटे करीब लग अपके रिखर चा करीए भी इसनेशन पर ड्रॉप कर दिया जाएगा दोस्तों अब बात करिते हैं इस पकेज की कॉस्ट के बारे में और होटल डिटेल्स के बारे में इसके बात बताएंगे इंक्लूजन और एक्सक्लूजन के बारे में जो मैं आपको अभी प्राइस बता रहा हूँ अगर आप without houseboat लेते हैं तो इस package के price में अच्छी खासी कमी आ जाएगी इसके लिए आपको travel company से संपर करना होगा आपको LAP के अंदर hotel option भी दिया जाता है लेकिन मैं आपको suggest करूँगा कि आप with houseboat stay लीजिए क्योंकि once in a lifetime memory के लिए आपको LAP में houseboat stay जरूर करना चाहिए दो लोग अगर जा रहे हैं 16,999 रुपे per person cost आएगा और ये जो दो लोग हैं वो adults होने वाले हैं बच्चे समें included नहीं हैं अगर चार लोग आपके साथ हैं 13,900 रुपे per person 6-7 लोग के हैं चाहे वो institute का हो, school का हो, college का हो, corporate का हो, किसी भी तरीके का group हो, even family का group हो, तो आपको जितने बड़े group की size में आप जाएंगे उतना ही package की cost कम आती चली जाएगी, hotels की बात कर लेते हैं, मुननार के अंदर hotel bell badera resort या princess दी मुननार या इससे similar मिलेगा, ठेकड़ी में hotel periyaar nest resort या season ठेकड़ी या इससे similar मिलेगा, L.A.P. में super deluxe houseboat या इससे similar मिलने वाला है, package inclusion की बात करें, two night in मुननार, one night in ठेकड़ी, one night L.A.P. in houseboat, जिसमें आपको lunch, dinner, breakfast मिलने वाला है, welcome drink on arrival, four night accommodation in hotel, four daily breakfast in hotels और houseboat वाले दिन, सारे meals इसमें included होने वाले है, all transfer and sightseeing by AC private car मिलने वाला है, pick up drop मिलेगा, kuchin airport से, kuchin airport पर drop होगा, all toll tax, parking charges, driver charges, fuel cost, इसमें सब कुछ inclusive है, package में क्या का exclusion है, any airfare, train fare, monumentary, entry fees, park entry, कोई भी आप ride करते हैं, जिसमें boat ride included है, उसका charge आपको देना पड़ेगा, कोई भी person आपका खर्चा और GST का बिल चाहिए, तो 5% आपको extra pay करना पड़ेगा, दोस्तों मीत करता हूँ, आपको सारी जानकारी मिल गई होगी, फिर भी इस tour package को book करवाने के लिए, जिसकी validity बीस जून दो हजार चौबिस तक रहने वाली है, तो आप इस package के लिए travel company से संपर कर सकते हैं, चैनल को बिना subscribe करें, ना जाएं, साथ मिल लगए बेल आकों को तो आए, all code select करें, और बन जाएं, वाइटी भारत के एक family का हिस्सा, मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में तो तक लिए नमस्कार दोस्तों, जैहिन जैभारत अपना बहुत ध्यान रखेगा, नमस्कार